uttar pradesh के मुख्यमंत्री बाबा yogi adityanath जो भी करते हैं डंके की चोट पर करते हैं, बिना डरे बिना रुके जो भी करते हैं देश और दुनिया के सामने खुलकर करते हैं, चाहे फिर वो माफियाओं पर बुलडोजर की रणनीति हो या फिर दंगाइयों का फोटो बीच चौराहे पे लटकाने की बात हो। मुख्यमंत्री yogi adityanath ये एक्शन लेते हैं और वामपंथी फड़फड़ाते रहते हैं। इस बार कुछ ऐसा हुआ जिसने मुख्यमंत्री yogi adityanath का नाम एक बार फिर सुर्खियों में ला दिया। 15 मुख्यमंत्री, uttar pradesh के 15 मुख्यमंत्री योगी से पहले जो काम नहीं कर पाए, आज 43 साल बाद मुख्यमंत्री योगी ने वो कर कर सुर्खियां बटोर ली। जहां 13 अगस्त 1980, उस समय uttar pradesh और केंद्र में किस किस सरकार थी आप सभी भलीभांति जानते होंगे। uttar pradesh में भी कांग्रेस की सरकार और केंद्र में भी कांग्रेस की सरकार, और उसी 19 अगस्त 13 अगस्त को मुरादाबाद में क्या कुछ हुआ, ऐसी विस्फोटक रिपोर्ट आज से पहले ना किसी मुख्यमंत्री की हिम्मत हुई थी पेश करने की और ना किसी मुख्यमंत्री की हिम्मत हुई थी मीडिया के सामने उस पर बात करने की। लेकिन आज मुख्यमंत्री yogi adityanath ने भरी सभा में संसद के अंदर कांग्रेस को EXPOSE करते हुए और कांग्रेस के मुस्लिम लीग को EXPOSE करते हुए 43 साल पहले हुई इस दंगे की रिपोर्ट पेश कर दी और सियासत में गर्मी बढ़ा दी। ईद की नमाज के वक्त मुरादाबाद में भड़का दंगा वोट बैंक के लिए रची गई सोची समझी साजिश का परिणाम था। मुख्यमंत्री yogi adityanath द्वारा संसद में जो रिपोर्ट पेश की गई, जो तड़कता भड़कता रिपोर्ट सामने रखा गया, उसमें जो कुछ भी सामने आया उसने कांग्रेस और मुस्लिम लीग की असलियत सामने रख दी। जो कांग्रेस मुस्लिमों का खुद को शुभचिंतक बताती है, जो कांग्रेस मुस्लिम वोट पाने के लिए लगातार मुस्लिमों के लिए चुपड़ी बातें करती है, वो कांग्रेस कैसे मुस्लिमों के साथ साजिश रच रही थी और कैसे वोट बैंक के लिए मुस्लिम लीग के कंधे बंदूक रखकर चला रही थी, आज हमारी इस वीडियो में आपको साफ पता चल जाएगा। दरअसल सरकारी रिकॉर्ड के अनुसार दंगे में 84 लोगों की जान गई थी। ये बातें जांच के लिए बने जस्टिस एमपी सक्सेना आयोग की रिपोर्ट में सामने आई। आयोग ने 1983 में रिपोर्ट सौंप दी थी, मगर 43 साल तक इस विस्फोटक रिपोर्ट को दबा कर रखा गया। कितनी सरकारें आई, कितने मुख्यमंत्री uttar pradesh के मुख्यमंत्री पदवी पर बैठे, लेकिन किसी भी मुख्यमंत्री, किसी भी सरकार में यह हिम्मत नहीं थी कि इस विस्फोटक रिपोर्ट को देश और दुनिया के सामने रख पाए। सोमवार को 40 साल बाद रिपोर्ट विधानसभा के पटल पर रखी गई। आयोग ने दंगे के लिए तत्कालीन uttar pradesh मुस्लिम लीग पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर शमीम अहमद और हामिद हसन उर्फ अच्छी को जिम्मेदार ठहराया। जी हाँ, एकदम सही सुना आपने। 1980 में हुए मुरादाबाद दंगे में सबसे ज्यादा जान मुस्लिमों की गई थी। उस दौरान कांग्रेस पार्टी और तमाम विपक्षी पार्टियों ने इस पूरे दंगे का जो आरोप था वो आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी पर रच दिया था। यहां तक कि मुसलमानों ने भी हिंदुओं की तरफ से इस दंगे को भड़कने का समझकर हिंदुओं पर हमला कर दिया था, मगर मौतें सबसे ज्यादा मुस्लिमों की हुई थी। जस्टिस सक्सेना के रिपोर्ट में जो कुछ भी खुलासा हुआ उसने आज कांग्रेस का दो मुंहा चेहरा सामने लाकर रख दिया। दरअसल रिपोर्ट में भाजपा, आरएसएस सहित हिंदू संगठनों को क्लीन चिट दी गई है। जी हां, पुलिस पीएससी तक को क्लीन चिट दी गई है और यह कहा गया है कि पुलिस पीएससी के गोली चलाने के फैसले सही थे। ऐसा कहा गया है कि एक एसडीएम सहित 4 पुलिसकर्मी मारे जा चुके थे। बड़े पैमाने पर हिंसा बढ़ गई थी। अगर पुलिस कदम नहीं उठाती तो नुकसान होता। रिपोर्ट के अनुसार आम मुसलमान ईदगाह पर गड़बड़ी के लिए उत्तरदायी थे ही नहीं। सांप्रदायिक हिंसा के पीछे शमीम और हामिद के नेतृत्व वाली मुस्लिम लीग और उनके समर्थक थे। यह वही मुस्लिम लीग है जिसने भारत पाकिस्तान का बंटवारा कर दिया। यह वही मुस्लिम लीग है जिसको गठित किया गया मुस्लिमों को खुश करने के लिए, मुस्लिम वोट बैंक को समर्थन लेने के लिए, अल्पसंख्यकों की सहानुभूति हासिल करने के लिए भड़काऊ कहानी गढ़ी गई और हिंसा भड़का दी गई। साथ ही चर्चा रही कि मुस्लिम लीग के दो नेताओं ने दंगे की साजिश रची थी। आपको बता दें, yogi के पहले ऐसे कई मुख्यमंत्री आए, लेकिन किसी ने भी यह रिपोर्ट पेश करने की हिम्मत नहीं की। 1983 में शासन को रिपोर्ट मिलने के बाद इसका हिंदी उर्दू में अनुवाद करवा के पहली बार 13 मार्च 1986 को वीर बहादुर सिंह की कैबिनेट के समक्ष सदन में पेश करने के लिए रखी गई, लेकिन उसको मंजूरी ही नहीं मिली। कारण था कांग्रेस। इसके बाद 13 बार और कैबिनेट के समक्ष इसका प्रस्ताव गया, लेकिन हर बार सांप्रदायिक स्थिति आदि का हवाला देकर रिपोर्ट लंबित रखी गई, क्योंकि उसमें हिंदू की गलती नहीं, मुस्लिम लीग की गलती बताई जा रही थी। उस रिपोर्ट में भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस को क्लीन चिट दिया जा रहा था। यही डर था कि इस रिपोर्ट को सामने नहीं रखने दिया गया, क्योंकि अगर ये रिपोर्ट उसी टाइम सामने आ जाती तो शायद 70 से 75 साल जो इस कांग्रेस पार्टी ने इस देश पर राज किया है वो ना कर पाती। इस दौरान एनडी तिवारी, मुलायम सिंह यादव, कल्याण सिंह, मायावती राजनाथ सिंह, राम प्रकाश गुप्ता प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे। मुलायम कैबिनेट ने रिपोर्ट को 4 बार सदन में रखने से इंकार कर दिया। इसके बाद जांच रिपोर्ट गायब ही हो गई। करीब 1.5 दशक बाद रिपोर्ट मिली तो मई में योगी कैबिनेट से इसे सदन में रखने का फैसला किया गया। आपको बताएं, 43 साल पहले मुरादाबाद में ईद पर जुटी 70,000 लोगों की भीड़ को उकसाया गया था। 14 बार मंत्रिमंडल ने रिपोर्ट पेश करने को मंजूरी ही नहीं दी। योगी कैबिनेट ने बाद में इसे पेश किया। 13 अगस्त 1980 को ईद की नमाज के बाद दंगा भड़का था। 40 साल बाद सरकार ने रिपोर्ट को सदन में रखने का फैसला लिया। 84 लोगों की इस दंगे में मौत हुई थी। 112 लोग हिंसा में घायल हुए थे। 20 नवंबर 1983 को जांच आयोग ने शासन को रिपोर्ट सौंप दी थी। 15 मुख्यमंत्री आए गए सदन में, फिर भी ये जांच रिपोर्ट पेश नहीं की गई। 108 मुकदमे दंगे को लेकर अलग अलग थानों में हुए थे। वहीं 32 मुकदमों में आरोप पत्र थे, जबकि 75 में अंतिम रिपोर्ट लगाई गई। मगर इन सबके बावजूद आखिर ये दंगे का रिपोर्ट जो कि आज से 40 साल पहले सरकार के सामने रख दी गई थी, उसको आखिर जनता के सामने क्यों नहीं पेश किया गया? आखिर क्यों कांग्रेस इस तड़कते भड़कते रिपोर्ट को पेश करने में डर रही थी? कारण था मुस्लिम वोट बैंक। अगर कांग्रेस इस रिपोर्ट को सदन में पेश कर देती तो कहीं ना कहीं मुस्लिम वोट बैंक उससे दूर हो जाता, क्योंकि उसको मुस्लिमों को लुभाना था। आज भी जो कांग्रेस मुस्लिमों की शुभचिंतक बनती है, मुस्लिमों की हितदायी बनती है, वो कांग्रेस कैसे उस समय मुस्लिमों के साथ खेल कर रही थी, आज हमारी इस वीडियो में आपको पता चल गया होगा। आपको बता दें कि 1980 में 13 अगस्त 1980 में जो दंगा भड़का था, उसके पीछे कारण था एक सुअर को ईदगाह में धकेल देना। उस समय मुस्लिम नमाज पर बैठे थे। ऐसे में एक अफवाह फैलाई गई कि हिंदुओं की तरफ से इस सुअर को नमाज के दौरान नमाजियों के बीच में ईदगाह में ढकेल दिया गया, जिसके बाद मुस्लिम समुदाय ने भीड़ इकट्ठा किया। कम से कम 70,000 के करीब में वहां भीड़ थी, जिन्होंने रोड पर मौजूद हिंदू घरों पर पथराव करना शुरू कर दिया, पुलिस पर हमले करने शुरू कर दिए, जिसके बाद पुलिस की तरफ से भी गोलीबारी हुई और करीब 80 से ज़्यादा लोग मारे गए। इसमें सबसे ज़्यादा मुस्लिम लोग थे। ऐसे में जब ये पूरा दंगा भड़का, दंगा भड़कने के बाद पार्टियों को, लोगों को भड़काने का एक नया मौका मिल गया और कांग्रेस पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस का नाम लेकर हिंदुओं पर धावा बोलना शुरू कर दिया और मुस्लिम वोट बैंक को अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया। कहीं ना कहीं उसको इसका फायदा भी हुआ। इतने समय तक ये रिपोर्ट ना पेश करने का ही फायदा था कि आज तक आज भी कहीं ना कहीं कांग्रेस को मुस्लिमों का समर्थन मिलता है, मुस्लिमों का वोट मिलता है। मगर अब ये जो रिपोर्ट सामने आई है इससे ये साफ पता चल गया है कि कांग्रेस दो मुंहा सांप की तरह है। कांग्रेस पार्टी के दो मुंह हैं, जहां एक तरफ वो मुस्लिमों के साथ गेम खेलती है और फिर दूसरी तरफ मुस्लिमों के साथ हितग्राही बनकर मुस्लिमों का वोट पाती है। A news today से विश्वेश तिवारी की रिपोर्ट।